देखो लास्ट क्लास में हम लोगों ने क्या पढ़ा था, Gauss law देखा था, है ना। फ्लक्स तो हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया था और Gauss law स्टार्ट किया था। Gauss law में हम लोगों ने देखा था इस लॉ का मतलब क्या है। एक मिनट मैं ऊपर लेके चलता हूँ और थोड़ा रिवाइज कर लेते हैं। Gauss law में हम लोगों ने देखा cyclic integral of E dot ds is equals to Q in by epsilon naught. और साइक्लिक इंटीग्रेशन का क्या मतलब होता है, क्यू इन का मतलब क्या होता है, ई का मतलब क्या होता है, इलेक्ट्रिक फील्ड, ये सारी चीज़ हम लोगों ने डिटेल्स में पढ़ा था। तो Gauss law का एप्लीकेशन काफ़ी वाइड है और साथ ही साथ जो फ्लक्स वगैरह है वो इसी में काम ज़्यादातर आता है। तो फ्लक्स को हम लोगों ने पहले ही देखा था और ये cyclic integration of E dot ds is equals to Q in by epsilon naught होता है। और फिर हम लोगों ने Gauss law पे बेस्ड कुछ क्वेश्चंस किए थे और इसका एप्लीकेशन हम लोगों ने देखा था। ये क्वेश्चन था, है ना, जिसमें कि हम लोगों ने किसी भी एक पॉजिटिव चार्ज के कारण से इलेक्ट्रिक फील्ड निकाला था और Gauss law अप्लाई करके फ्लक्स भी निकाला था, ये काम किया था। और कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखे थे। पहला चीज़ तो ये है कि from Gauss law we can find the magnitude of electric field, लेकिन हम लोग इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन नहीं देख सकते हैं। हम लोग मैग्नीट्यूड निकाल सकते हैं लेकिन डायरेक्शन नहीं, प्रॉब्लम है वहाँ पे। और थोड़ा बहुत डिसाइड कर सकते हैं लेकिन पर्टिकुलर डायरेक्शन होगा वो डिसाइड करना हमारे लिए टफ है। और if Q in is equals to 0, अगर इनसाइड जो टोटल चार्ज है जो भी गॉसियन सरफेस बन रहा है उसके अंदर का जीरो है, इसका मतलब ये है कि फ्लक्स जीरो है, बिल्कुल सही है। लेकिन क्या इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है हर एक जगह पे? नहीं। और ये एग्जाम्पल डायपोल का लेकर के हम लोगों ने इसको देखा था। और फिर इसमें कुछ क्वेश्चंस वगैरह किए थे। इंपॉर्टेंट ये चीज़ है कि हम लोग फ्लक्स को बोलते क्या चीज़ है। फ्लक्स होता ये है कि जो पर्टिकुलर एरिया से कितने number of electric field lines cross कर रहे हैं वो उसका count, flux is count of electric field lines. तो चाहे तुम ऐसा एरिया लो, चाहे तुम ऐसा एरिया लो, चाहे तुम ऐसा एरिया लो, सभी नंबर्स जो है इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस एक ही क्रॉस कर रहे हैं, तो सभी के कारण से फ्लक्स भी क्या होंगे, सेम। तो phi 1 equals to phi 2 is equals to phi 3। और फिर पॉजिटिव चार्ज रखा था और बहुत सारे क्वेश्चंस वगैरह हम लोगों ने वैरायटी वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस वगैरह किए थे जो कि जेईई में आ सकते हैं। लास्ट में एक क्वेश्चन दिया था, इसे करके लाने के लिए, किया किसी ने? किसी का कुछ आंसर आ रहा है तो बताओ, आ रहा है किसी का नहीं? काफी बढ़िया क्वेश्चन है ये, और मतलब कि इससे भी बढ़िया क्वेश्चन अभी और नीचे हम लोग करेंगे। ये काफी अच्छा यूनिक क्वेश्चन है जिसमें कि हमें सॉलिड एंगल का यूज पड़ता है। हालांकि इंटीग्रेशन से भी कर सकते हैं लेकिन इसमें सॉलिड एंगल से करेंगे तो हमारा जल्दी हो जाएगा। तो चलो इसको सॉल्व करते हैं।
ये सिलेंड्रिकल पोर्शन से उस पॉजिटिव चार्ज के कारण से फ्लक्स कितना आएगा हमें ये निकालना है। और चार्ज इस जगह पे इस जगह से जो डिस्टेंस है 3 मीटर का है और इस जगह से जो डिस्टेंस है वो कितना है, 7 में से 3 माइनस कर लो, 4 मीटर हो जाएगा। और ये रेडियस है 4 मीटर और इधर भी हो जाएगा। अब ध्यान से देखो कितना एंगल बना रहा है, कितना एंगल बना रहा है,
50, 106.
ये कितना हो जाएगा 53 डिग्री और ये कितना हो जाएगा 45 डिग्री। हाँ या ना, कोई प्रॉब्लम इसमें किसी को बोल सकते हो? तो अगर मुझे इस वाले पोर्शन से फ्लक्स निकालना है तो क्या करना है, इसके कारण से मैं बोल लेता हूँ फ्लक्स 1 है, इसके कारण से बोल लेता हूँ फ्लक्स 2 है और इसके कारण से फ्लक्स बोल लेता हूँ 3। देखना कितना अच्छा एप्लीकेशन है। तो <clears throat> क्योंकि इस जगह पे पॉजिटिव चार्ज रखा गया है प्लस क्यू, तो हम लोग बोल सकते हैं कि जो cyclic integration of E dot ds है वो कितना हो जाएगा, Q in by epsilon naught हो जाएगा। और ये क्या चीज़ है, ये है टोटल फ्लक्स। तो हम लोग बोल सकते हैं phi 1 plus phi 2 plus phi 3 is equals to Q in. क्योंकि ये एरिया इनक्लोज हो रहा है, चार्ज को इनक्लोज कर रहा है, तो इनसाइड चार्ज कितना हो जाएगा, सिर्फ क्यू डिवाइड बाय एप्सिलॉन। मुझे क्या निकालना है, phi 2 निकालना है। So phi 2 will be equals to Q by epsilon naught minus of phi 1 minus of phi 2, sorry phi 3। बोलो समझ में आया सबको? इसमें कोई प्रॉब्लम है तो पूछ सकते हो। काफी सिंपल सा चीज किया हमने। क्या एज्यूम कर लिया कि यहाँ पे शीट है, यहाँ पे डिस्क है और इससे भी फ्लक्स होगा कुछ ना कुछ, phi 1 and phi 3। तो उस फ्लक्स को, क्योंकि इस जगह पे तो ओपन दे रखा है तो इसके कारण से तो हटा देना है, और यहाँ पे क्लियरली मेंशन भी किया है सिर्फ कर्व्ड जो पोर्शन है, सिलेंड्रिकल पोर्शन है, उससे ही फ्लक्स निकालना। तो बस इन दो को सब्ट्रैक्ट कर लो और हमें phi 2 निकल करके आ जाएगा। तो मुझे अब एम क्या हो गया, मेरा टारगेट हो गया कि phi 1 कितना है ये निकाल लो, phi 3 कितना है ये निकाल लो। आया ना? बोलो phi 1 और phi 3 निकाला जा सकता है क्या?
Yes sir.
तुम लोग को पता है ये चीज।
हाँ सर।
हाँ बताओ कैसे निकलेगा phi 1, बताओ कैसे निकलेगा।
सर लाइक वो पूरा सॉलिड एंगल जैसा वो निकालेंगे तो फिर आ जाएगा वो अपॉन 4 पाई कर देंगे।
हाँ, फॉर्मूला क्या था, फॉर्मूला क्या था बताओ?
2 pi into 1 minus cos वो alpha is equal to solid angle. हाँ, ऐसा ही।
ये था, है ना, सॉलिड एंगल का ये फॉर्मूला। तो इस फॉर्मूले को हमेशा याद रखना है, ठीक है। तो अब यूनिटरी मेथड लगा देंगे। अगर कभी फॉर्मूला तुम्हें एक मैंने डायरेक्टली फ्लक्स का ही फॉर्मूला निकाल करके, तो अगर याद ना हो तो तुम यूनिटरी मेथड लगा सकते हो कि 4 पाई स्टेरेडियन, अगर सॉलिड एंगल का वैल्यू 4 पाई होता है, चार्ज सेंटर पे रखा है और 4 पाई है, तो कितना फ्लक्स होता है, क्यू बाय एप्सिलॉन। तो इसीलिए यूनिट के लिए कितना हो जाएगा, Q divide by 4 pi epsilon naught. और इसीलिए अगर सॉलिड एंगल, ये वाला जो सॉलिड एंगल है वो ओम हो, तो फ्लक्स कितना हो जाएगा, Q divide by 4 pi epsilon naught ohm, और ओम का वैल्यू इस जगह पे पुट कर लो। So flux 1 will be equals to Q divided by 4 pi epsilon naught, ohm का वैल्यू पुट किया, 2 पाई 2 पाई कैंसिल आउट हो गया, तो Q divide by 2 epsilon naught 1 minus cos phi। तो इस फ्लक्स के फॉर्मूले को तुम डायरेक्टली याद रखा करो, अगर ये याद रहेगा तो इतना सा काम नहीं करना पड़ेगा, इससे तुम बच जाओ। सो phi 1 कितना हो जाएगा आप बताओ, phi 1 will be equals to Q divide by 2 epsilon naught 1 minus of cos phi। बोलो phi कितना लिखे 1 वाले के, कितना लिखना है, 90 डिग्री या 45 degree,
45, 45.
Half angle है ना, इस बात को मैंने अच्छे तरीके से बताया था। और दूसरा phi 3 कितना आएगा, Q by 2 epsilon naught 1 minus cos 53। अब कुछ नहीं करना है, दोनों के वैल्यूज पुट कर लेना है। पुट करने के बाद फिर ऊपर जो निकाला था उसमें पुट बाई 2 एप्सिलॉन not हो जाएगा 1 माइनस कितना आएगा ये root minus 1 divided by root, और नीचे आ जाएगा बाई 2 एप्सिलॉन not, और cos 53 होता है 3 बाई 5 जाएगा 2 बाई।
अब इन दोनों वैल्यूज को यहाँ पे पुट कर लेना, आंसर आ जाएगा। समझ में आया सबको?
Yes.
और अगर तुम्हें सॉलिड एंगल का फॉर्मूला नहीं पता होता तो क्या तुम्हें इंटीग्रेशन करना पड़ता पहले तो थीटा एंगल पे जाकर के डी थीटा एलिमेंट चूज करा, फिर से ये रिंग बना, रिंग के कारण से एरिया बना, इलेक्ट्रिक फील्ड इस डायरेक्शन में थीटा एंगल पे, उसके बाद फिर फ्लक्स का वैल्यू इतना हो जाएगा, इसको इंटीग्रेट करेंगे तो फ्लक्स आ जाएगा, है ना। इतने सारे लंबे चौड़े प्रोसेस करने पड़ेंगे जो कि हम लोगों ने स्टार्टिंग में किया था। चलो एक नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, काफी अच्छा सा क्वेश्चन है, काफी एडवांस क्वेश्चन है, और ये तुम्हारे ALP में दिया हुआ है, एडवांस लेवल प्रॉब्लम्स होते हैं ना, HLP ALP, नाम चेंज होने लगा। तो एक प्लस Q1 charge है, I think ये एरोडो या किसी का तो क्वेश्चन है, मुझे याद नहीं आ रहा, लेकिन काफी बढ़िया क्वेश्चन। और ये प्लस Q2 charge है, इस जगह से इलेक्ट्रिक फील्ड निकल रहा है और ये ऐसे करके एंड हो रहा है, ठीक है। जब ये एक इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन बनाया गया, सॉरी ये पॉजिटिव है या नहीं है उसके बारे में कोई कमेंट नहीं किया गया, सिर्फ Q1 charge है और Q2 charge है। और जब ये इलेक्ट्रिक field lines Q1 से निकल रहा था तो उस समय अल्फा एंगल बना रहा था, और जब ये Q2 पे एंड हो रहा था तो बीटा एंगल बना रहा था। तो पूछा गया find the ratio of magnitude of Q1 divide by Q। काफी बढ़िया क्वेश्चन, सॉल्व करो इसको। देखो तो यहाँ पे क्वेश्चन में मेंशन किया गया है कि जब इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस इससे बाहर निकल रहे थे तो अल्फा एंगल बना रहा था और इस पे बीटा एंगल बना रहा था। तो इस जगह पे Q1 charge है और ये है Q2 charge. जब इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस इस तरीके से निकला और इस तरीके से एंड हुआ, तो मैं इसमें कुछ कुछ चीज़ें खुद से कमेंट कर सकता हूँ, है ना। मैग्नीट्यूड के बारे में तो कमेंट नहीं कर सकता हूँ, लेकिन कुछ चीज़ों को कंपेयर जरूर कर सकता हूँ। जैसे कि इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन से बाहर निकल रहे हैं तो Q1 क्या होगा, पॉजिटिव, और Q2 कैसा होना चाहिए, बोलो कौन सा चार्ज होगा, नेगेटिव चार्ज,
Negative.
Negative.
है ना।
Negative.
हाँ, इतना तो हम लोग आराम से देख सकते हैं। क्या मैग्नीट्यूड को कंपेयर कर सकते हैं क्या, Q1 बड़ा होगा या Q2 बड़ा होगा, कोई बता सकता है? Q1 बड़ा होगा Q2 बड़ा होगा, कौन सा बड़ा है?
Q1.
और इस चीज को तुम लोग आराम से बता सकते हो। क्या चेक करना है हमें, इलेक्ट्रिक फील्ड की प्रॉपर्टी चेक करना है।
कौन सा बड़ा है मैग्नीट्यूड में? यहाँ पे Q1 जो है मैग्नीट्यूड में बड़ा है। कैसे? वो ऐसे कि हाँ बोलो,
सर उससे नहीं, लाइक उससे थोड़ा और ज़्यादा टिल्टेड है, मतलब थोड़ा और हम ज़्यादा फोर्स जैसा लग रहा है, तो Q1 बढ़ा हुआ और बी पे थोड़ा स्लो आ रहा है।
अब मैं समझाता हूँ। तुम शायद फील कर पा रहे हो, मुझे लग रहा है कि तुम जैसा सोच रहे हो लगभग लगभग सही है वो, और फील कर लिया तुमने इसको, बहुत अच्छी बात है। देखो अब मैं इसको लॉजिकली समझाता हूँ। हम लोगों ने ये पढ़ा था कि अगर चार्ज का मैग्नीट्यूड ज़्यादा है तो Electric field lines क्या होंगे, ज़्यादा होंगे। ठीक है, मान लो कि 4 लाइंस हैं तो कैसे निकलेंगे, 1 2 3 4। क्या इन दोनों के बीच में सेपरेशन काफ़ी ज़्यादा होगा? बिल्कुल हाँ। मान लो कि मैग्नीट्यूड इतना है कि इससे 8 लाइंस निकल रहा है, तो 8 लाइंस निकलेंगे तो अब ये दोनों पास पास में होंगे। लेकिन अगर 8 लाइंस ना निकल करके 16 लाइंस निकल रहे हैं, 16 लाइंस निकल रहे हैं, तो क्या अब Electric field lines काफी पास पास में होंगे? तो तुम समझ सकते हो कि ये जो एंगल होगा ये काफी कम हो जाएगा और इसका एंगल ज्यादा हो जाएगा। अगर चार्ज मैग्नीट्यूड ज्यादा हुआ तो Electric field lines denser हो जाता है। So Q1 will be greater than Q2 magnitude में। क्लियर है क्या ये बात? अब हम लोग इसमें वैल्यूज को निकाल लेते हैं। तो इसमें कॉन्सेप्ट ये है कि फ्लक्स का कॉन्सेप्ट देना है। मान लो कि इस एरिया में अगर देखें तो जितने Electric field lines इधर से क्रॉस करेंगे उतने ही इसके लिए, क्या दोनों के लिए फ्लक्स सेम होना चाहिए? दोनों चार्ज से अगर फ्लक्स निकालेंगे तो सेम होना चाहिए। तो flux due to one should be equals to flux due to another charge. और Q1 charge के कारण से फ्लक्स कितना हो जाएगा, Q1 divide by 2 epsilon, ऊपर जो फॉर्मूला लिखा था उसी को हम लोग डायरेक्ट यूज कर रहे हैं, 1 minus of cos alpha is equals to Q2 divide by 2 epsilon naught 1 minus of cos beta। तो 2 epsilon naught 2 epsilon naught cancel out हो जाएगा। So Q1 divide by Q2 will be equals to 1 minus cos beta divide by 1 minus of cos alpha। तो बताओ अब cos beta बड़ा है या cos alpha बड़ा है? कौन सा एंगल बड़ा है?
बीटा।
बीटा। तो cos beta बड़ा होगा या cos alpha?
Cos alpha
Cos alpha बड़ा होगा, तो 1 माइनस कॉस अल्फा क्या हो जाएगा, छोटा, और ऊपर वाला 1 माइनस कॉस बीटा हो जाएगा बड़ा, तो इसीलिए Q1 will be greater than Q2 हो जाएगा।
छोटा।
क्लियर है क्या? इधर से भी हमें चीज़ें दिख रहा है। चलो, तो ये हम लोगों ने क्वेश्चंस कर लिए, और भी डिफरेंट डिफरेंट तरह के क्वेश्चंस इसमें आते हैं। तुम एक बार खुद से करोगे तो ज़्यादा बढ़िया है। ऐसा पूछ लेगा कि ये जो एक हेमिस्फीयर स्फीयर है, सॉलिड स्फीयर, तो कैसा भी हॉलो स्फीयर है, इस हॉलो स्फीयर को इस जगह से कट कर लिया, जो कि कितने डिस्टेंस पे था, r/2 distance पे था। तो ये पोर्शन कट करके निकल गया, तो अब बचेगा सिर्फ इतना सा पोर्शन ऐसे करके। तो बोला इस पोर्शन से फ्लक्स कितना होगा ये निकालो, सेंटर पे प्लस क्यू चार्ज रखा हुआ, क्या निकाल सकते हैं क्या?
हाँ सर।
क्या करेंगे बता दो जल्दी से।
वही सॉलिड एंगल का रेशियो लेंगे, लाइक अपॉन 4 पाई ये जो भी सॉलिड एंगल होगा, और फिर into Q by epsilon naught.
Solid angle का कॉन्सेप्ट तो लगेगा, लेकिन करेंगे क्या वो बताओ। देखो इसमें करना ये है कि इतने से ओपन एरिया के कारण से फ्लक्स नहीं होगा, लेकिन इसके कारण से तो फ्लक्स होगा। मैं पूरा ही इसको क्लोज कर लिया तो कितना फ्लक्स हो गया, क्यू बाय एप्सिलॉन, माइनस में इतने से एरिया के कारण से फ्लक्स को माइनस कर लेता हूँ। So let's say that the flux is phi dash, so this will be the net flux due to this reason. क्या phi डैश मैं निकाल सकता हूँ सॉलिड एंगल से? आया ना,
हम्म।
चल सकता है ना, बस इसको पुट कर लेना, आंसर आ जाएगा। ऐसे ऐसे ढेर सारे वेरिएशन मिलेगा। ठीक है, अब आगे हम लोग बढ़ते हैं और अब स्टार्ट करते हैं Application of Gauss law. तो पहला ये है to find the electric field due to point charge. Point charge, कोई एक पॉइंट चार्ज है मेरे पास और उसके कारण से हम लोग आर डिस्टेंस पे इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना चाहते हैं। और ये चीज़ मैंने निकाल के दिखाया था स्टार्टिंग में, याद है? तो let's say एक पॉजिटिव चार्ज लिया मैंने और प्रोसेस मैं अब करके दिखाऊंगा। और फर्स्ट टाइम जब मैं प्रोसेस करूंगा तो मैं बहुत ही ज़्यादा डिटेल्स में बताऊंगा हर एक चीज़ को, वो चीज़ तुम्हें ध्यान में रखना है। हर एक जगह पे डिटेल्स बताते नहीं है तो उसके कारण से स्टूडेंट को कंफ्यूजन होता है, समझ में नहीं आता है, और आगे जब खुद से डेरिवेशन करते हैं तो गलत होता है।
तो डिटेल्स में पूरा बताने वाला। तो बोला गया कि मुझे P point पे इलेक्ट्रिक फील्ड चाहिए, बताओ इस पॉजिटिव चार्ज के कारण से इलेक्ट्रिक फील्ड कितना होगा, मैग्नीट्यूड। तो मैंने क्या किया, r distance पे जाकर के गॉसियन सरफेस एज्यूम किया, ठीक है। और ये गॉसियन सरफेस कैसा होगा, स्फेरिकल। मुझे एक ऐसा सरफेस लेना है हमेशा जो कि सिमेट्रिकल हो। ऑलवेज कैसा सरफेस लेना है, जो कि सिमेट्रिकल हो, ताकि मैं इंटीग्रेशन कर पाऊँ। और ये मैंने स्फीयर ले लिया, गॉसियन सरफेस इसको बोलते हैं, और ये स्फीयर ले लिया। तो मैं इस पे अब फॉर्मूला अप्लाई करूंगा, that cyclic integral of E dot ds is equals to Q in by epsilon. जब cyclic integration of E dot ds हुआ, इसका मतलब ये है कि मैं पूरा एक क्लोज्ड लूप लेना चाह रहा हूँ, और ये क्लोज्ड लूप क्या है, गॉसियन सरफेस हमारा, बराबर। अब E dot ds के बारे में समझते हैं। P point पे इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो ये डिनोट कर रहा है, और वो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड होता है due to inside charges and outside charges. ds तो तुम्हें पता है, तो मैं एक छोटा सा एलिमेंट लिया यहाँ पे। क्या इस एलिमेंट का एरिया वेक्टर इधर होगा? बिल्कुल हाँ। क्या इसके कारण से जो इलेक्ट्रिक फील्ड है इस डायरेक्शन में है? बिल्कुल हाँ। तो इन दोनों के बीच का एंगल कितना हो गया, 0 डिग्री है ना, और कॉस 0 कितना होता है, 1। तो अब आ जाएगा E dA is equals to Q in by epsilon. अब नेक्स्ट स्टेप पे आते हैं कि क्या मैं हर एक एलिमेंट छोटा सा dA vector लिया, एक छोटा सा dA, तो क्या हर एक एलिमेंट के लिए जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो यूनिफॉर्म होगा? इनफैक्ट चाहे पॉइंट A हो, चाहे पॉइंट B हो, चाहे पॉइंट C हो, चाहे पॉइंट E हो, कोई सा भी पॉइंट ले लो, हर एक पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड का मैग्नीट्यूड क्या होने वाला है, सेम आया ना। इसीलिए मैंने एक सिमेट्रिकल सरफेस लिया जिससे कि हमें इलेक्ट्रिक फील्ड यूनिफॉर्म मिल पाए और मैं उसे इंटीग्रेशन से बाहर निकाल पाऊँ। तो अब ये इंटीग्रेशन से बाहर आ जाएगा और आ जाएगा, सॉरी साइक्लिक यहाँ पे मैं मिस कर दिया, और इंटीग्रेशन से बाहर आ गया और ये आ गया dA is equals to Q in के बारे में बात कर लेते हैं। ये तो ये गॉसियन सरफेस के इनसाइड में जो चार्ज है वो एक ही चार्ज है Q, तो मैंने पुट कर दिया। अब ये साइक्लिक इंटीग्रेशन ऑफ dA का मतलब क्या है बताओ, तुम लोग आराम से बता सकते हो।
टोटल एरिया उसका, सरफेस एरिया।
हाँ, छोटे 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 एरिया का समेशन, ये सारे छोटे छोटे एरिया का समेशन कर लेंगे तो हो जाएगा 4 pi r square is equals to Q divide by epsilon naught, और ये आ जाएगा E is equals to Q divide by 4 pi epsilon naught into r square which is nothing but KQ by r square। तो ये हमारे पास एक इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला निकलता है। बहुत लोग क्या करते हैं, इस जगह से डायरेक्ट स्किप करके इस जगह पे आ जाते हैं या फिर स्किप करके इस जगह पे आ जाते हैं। तो ये चीज़ दो समझना बहुत ज़रूरी है कि इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन किधर है, उसके हिसाब से एंगल डिसाइड होता है, और इलेक्ट्रिक फील्ड यूनिफॉर्म है या नहीं उसको हम लोग बाहर निकाल सकते हैं या ये चीज़। तो ये पहला था, मैंने कर दिया। और अब नेक्स्ट हम लोग चलते हैं इनफाइनाइट लाइन चार्ज के कारण से electric field due to infinite line charge। भाई मान लो कि एक लाइन चार्ज है इनफाइनाइट और उस पर लैम्डा चार्ज डेंसिटी है, lambda charge per unit length, ये ऐसा, और इसके कारण से मैं आर डिस्टेंस पे इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना चाहता हूँ। क्या करेंगे हम लोग, आर डिस्टेंस पे जाएंगे और एक गॉसियन सरफेस एज्यूम करना है। तो कैसा सरफेस एज्यूम करना चाहिए मुझे, पी पॉइंट पे इलेक्ट्रिक, क्या करें बोलो,
सिलेंड्रिकल।
हाँ सिलेंड्रिकल ले लो, स्फेरिकल नहीं ले सकते, ठीक है। ऐसा मत बोलना कि स्फेरिकल ले लेते हैं, क्यों? क्योंकि इसके कारण से इलेक्ट्रिक फील्ड हर एक लोकेशन पे डिफरेंट हो जाएगा, ठीक है। तो हम लोग इंटीग्रेशन ही नहीं कर पाएंगे, तो इसीलिए हमारा गॉसियन सरफेस जो हुआ वो हुआ सिलेंडर, ये सिलेंडर, ये ऐसा सिलेंडर। अब ध्यान से समझना इसको अच्छे तरीके से। इसका लेंथ एज्यूम कर लेते हैं L है, और क्या एज्यूम करना है, इसका रेडियस तो r small r है ही, lambda length r lambda charge करेंगे। अब Electric field lines के बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। हमें पता है कि अगर इस पे प्लस लैम्डा चार्ज डेंसिटी है और ये इनफाइनाइट लाइन चार्ज है, तो आर डिस्टेंस पे जो Electric field lines होते हैं वो बिल्कुल इस तरीके से होते हैं, है ना, थ्री डायमेंशन में कुछ इस तरीके से जाता है। क्लियर है क्या ये चीज?
है ना। हम लोगों ने इसका क्या देखा था, डिफरेंट इक्विपोटेंशियल सरफेस देखा। इक्विपोटेंशियल सरफेस से मुझे ये पता चला था जो Electric field lines हैं वो इस तरीके से फैल रहे हैं और जो पोटेंशियल सरफेस है वो सिलेंड्रिकल फॉर्म का। तो यहाँ
सर अगर ये इन्फिनाइट में होता तो भी ऐसे ही होता।
हाँ, अभी मैं उसके बारे में बात करता हूँ। तो ये चीज़ समझ में आ गया कि हाँ जो Electric field lines है वो इस तरीके से जाएंगे, किसी भी जगह पे देख लो। मुझे पहले इंक्लोज करना था तो मैंने एक सिलेंड्रिकल पोर्शन ले लिया और ये इंक्लोज हो गया। तो देखो फ्लक्स जो आएगा वो एरिया से आता है, तो मैं इस एरिया को तीन पार्ट में टोटल डिवाइड कर लिया। कौन कौन सा, पहला पार्ट ये, दूसरा पार्ट ये और तीसरा पार्ट ये। और हम लोग यहाँ पे क्या बोल सकते हैं, cyclic integral of E dot ds is equals to Q in by epsilon, बिल्कुल हाँ, वेक्टर साइन के साथ। और जब cyclic integral of E dot ds किया तो हमने इसको तीन पार्ट में डिवाइड कर लिया, तो तीन एरिया में अब ये डिवाइड हो चुका है। ये हो जाएगा E dot ds for part 1 plus E dot ds for part 2 और E dot ds for part third is equals to Q in by epsilon. तो ये बात समझो कि मैंने जब इसको तीन पार्ट में डिवाइड करा तो वहां पे जो साइक्लिक इंटीग्रेशन था वो टूट गया, तभी ये 1 2 3 हुआ है। समझ में आया क्या, इस तरीके से। और वेक्टर को अभी तक हम लोगों ने हटाया नहीं, ये वेक्टर फॉर्म में ही रहेगा। चलो पहले फर्स्ट पार्ट वाले के लिए देख लेते हैं। बोलो फर्स्ट पार्ट वाले के ये है क्या चीज, बेसिकली ये फ्लक्स है, flux due to 1, flux due to 2, flux due to 3, third part आया ना। बोलो फ्लक्स फर्स्ट वाले पार्ट के कारण से कितना होगा, फ्लक्स फर्स्ट वाले पार्ट के कारण से कितना होगा, जीरो, क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड जो लाइंस हैं वो इस तरीके से निकल रहे हैं और एरिया वेक्टर के ऑलवेज परपेंडिकुलर है।
0।
या फिर ऐसा बोल सकते हो कि वो जो प्लेट है, ये प्लेट जो है वो एक भी लाइंस को क्रॉस नहीं कर रहा। ये हो गया फ्लक्स। दूसरे के कारण से फ्लक्स कितना होगा, सिलेंड्रिकल पोर्शन से क्या Electric field lines बिल्कुल परपेंडिकुलरली निकल रहा है, एरिया वेक्टर बाहर निकलेगा इस तरीके से, ऐसा एरिया वेक्टर भी इधर होगा और Electric field lines का भी डायरेक्शन इधर ही होगा, है ना। ये हो जाएगा E dA cos 0 degree plus, और थर्ड के कारण से भी वापस से जीरो।
क्यू इन कितना हो जाएगा, एल लेंथ है,
Lambda into L.
lambda L divide by epsilon naught. अब यहाँ पे 2 तो 0 हो चुका है, इलेक्ट्रिक फील्ड हर एक लोकेशन पे यूनिफॉर्म हो चुका है, तो हम लोग इसको इंटीग्रेशन से बाहर निकाल सकते हैं और ये इंटीग्रेशन dA हो जाएगा। कौन से वाले पार्ट के लिए? सिर्फ सेकंड वाले पार्ट के लिए। बोलो सेकंड पार्ट का इंटीग्रेशन कितना हुआ dA का?
Pi r square L.
अब 2 पाई आर एल।
हाँ, सॉरी।
क्या है? तो इलेक्ट्रिक फील्ड कितना आ जाएगा? Lambda divide by 2 pi epsilon naught r, which is nothing but E is equals to 2k lambda by r। तो ये फॉर्मूले को हम लोगों ने पहले भी डिराइव किया हुआ था और इसको अभी फिर से हम लोगों ने डिराइव किया और आराम से हमारा इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला निकल गया। समझ में आया सबको या नहीं आया? अब इसका ग्राफ देख लेते हैं, ग्राफ कैसा होगा।
समझा सर।
ये इलेक्ट्रिक फील्ड और ये R, तो electric field is inversely proportional to R है। ग्राफ ऐसा क्या है। हाँ, अब किसी ने पूछा था कि हम लोग फाइनाइट के लिए क्यों नहीं कर सकते। फाइनाइट के लिए हम लोग नहीं इसलिए नहीं कर सकते हैं क्योंकि वो सिमेट्रिकल नहीं है। Let's say ये एक फाइनाइट लेंथ का ये चार्ज्ड वायर है, तो अगर तुमसे पी डिस्टेंस पे पूछा जाए कि इलेक्ट्रिक फील्ड कितना होगा, तो इसके कारण से तुम एक एरिया कवर करो और क्या उस हर एक पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड को सेम बोल सकते हो क्या? मैग्नीट्यूड नहीं। और जब मैग्नीट्यूड में सेम नहीं बोल सकते हो तो इलेक्ट्रिक फील्ड बाहर ही नहीं निकलेगा। समझ में आ रहा है क्या? और इवन जो एंगल होगा वो भी डिफरेंट होगा हर एक लोकेशन पे, एरिया वेक्टर के साथ एंगल बनाएगा। तो हम लोग हमेशा Gauss law को अप्लाई करते हैं सिमेट्रिकल पोर्शन। अप्लीकेबल तो हर एक जगह पे है, कहीं पे भी अप्लाई करो, लेकिन अगर मुझे आंसर निकालना है कि इलेक्ट्रिक फील्ड का मैग्नीट्यूड क्या है, तो कुछ ना कुछ तो सिमेट्री होना चाहिए जिससे कि मैं उसका इंटीग्रेशन, ठीक है।
हाँ सर।
सर इलेक्ट्रिक फील्ड तो कांस्टेंट होगी ना सरफेस पर?
क्या बोल रहे हो,
इलेक्ट्रिक फील्ड तो कांस्टेंट होगी ना सरफेस पर?
आवाज नहीं आ रही है।
सर वो बोल रहा है इलेक्ट्रिक फील्ड कांस्टेंट होगा ना सरफेस पे।
कैसे कांस्टेंट होगा, सोचो जरा सा तुम, इनफाइनाइट थोड़ी ना, फाइनाइट है ये।
हाँ सर, समझा।
कॉस साइन का टर्म आता है, थीटा अप थीटा डाउन बताया था ना।
हाँ सर।
ओके, और अच्छा हाँ देखो इसके बाद क्या कराना था, सिलेंडर का भी कराना होता है, तो मैं पहले सॉलिड स्फीयर हॉलो स्फीयर करा देता हूँ, उसके बाद कराऊंगा। लाइन चार्ज के साथ ही साथ कंटिन्यूएशन में चलता है, चलो कोई नहीं। तो electric field due to hollow sphere, तो जब हम लोग इलेक्ट्रिक फील्ड हॉलो स्फीयर के कारण से देखेंगे वो कैसे आएगा, तो मान लो कि एक हमारे पास हॉलो स्फीयर है जिसके ऊपर कुछ चार्जेस प्लेस कर दिए गए, प्लस क्यू चार्ज इसके ऊपर डाल दिया गया, पॉजिटिव चार्जेस है। तो दो लोकेशन है जहाँ पे मुझे इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है, एक तो लोकेशन है इनसाइड का और एक लोकेशन है आउटसाइड का। तो मान लो पहला इनसाइड निकालने के लिए बोल रहा है, इनसाइड में इलेक्ट्रिक फील्ड कितना होगा बताओ, क्या होता है बताओ, हॉलो स्फीयर के इनसाइड में इलेक्ट्रिक फील्ड
जीरो।
जीरो होता है।
जीरो।
तो हम लोगों ने क्या किया, गॉसियन सरफेस एज्यूम किया, ये रेड कलर का जो लाइन तुम्हें दिख रहा है, स्क्वायर दिख रहा है सरफेस, ये गॉसियन सरफेस, गॉसियन सरफेस। और इस गॉसियन सरफेस के लिए हम लोगों ने cyclic integral of E dot ds is equals to Q in by epsilon का फॉर्मूला लगाएंगे।
तो जब इस फॉर्मूला को हम लोग लगाते हैं तो क्यू इन का वैल्यू कितना हो जाता है, जीरो, और फिर ये cyclic integral of E dot ds is equals to zero होता है। और दूसरे जगह पे डायरेक्ट बोलते हैं कि इलेक्ट्रिक फील्ड हो गया अब जीरो, लेकिन ये गलत है, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये इस तरीके से कमेंट नहीं किया जा सकता है जब तक मैं इसको इस तरीके से तोड़ करके नहीं लिखूंगा और इसमें इस बात को एक्सप्लेन नहीं करूंगा कि थीटा क्या है, तब तक मैं इलेक्ट्रिक फील्ड को जीरो कैसे बोल सकता हूँ, है ना। थीटा भी तो जीरो हो सकता है, थीटा 90 हो जाएगा तो इधर जीरो हो जाएगा, बराबर। तो स्टार्टिंग में मैंने क्या बताया था कि हम लोग Gauss law से इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन को पता नहीं कर सकते, मैग्नीट्यूड को जरूर पता कर सकते हैं। इसका मतलब डायरेक्शन हमें पहले से पता होना चाहिए। अगर पॉजिटिव चार्ज यहाँ पे है तो इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन ये होता है, हमें पता होना चाहिए पी पॉइंट पे। ये नहीं पता होगा तब तो मैं निकाल ही नहीं पाऊंगा, है ना। हमने तो एलिमेंट मान लिया कि डीए वेक्टर इधर होगा, वो तो सही है, लेकिन हमें क्या पता इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन इधर होगा, इधर होता तो तब तो थीटा एंगल लेना पड़ता ना। तो हमने पहले से इस बात को एज्यूम किया या फिर हमें पता था कि इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन इधर ही है, तभी हम लोगों ने यहाँ पे थीटा जीरो लिखा, ठीक है। उसी तरीके से यहाँ पे भी इलेक्ट्रिक फील्ड या मतलब का डायरेक्शन क्या होगा कि हम लोग पहले से पता रखते हैं, है ना। अब क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है तो वहाँ का डायरेक्शन बता ही नहीं सकते हम लोग, तो ये एक्सपेरिमेंटली ही निकाला जाता है और फिर यहाँ पे इस तरीके से प्रूफ भी कर दिया जाता है कि वहाँ पे अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं है। समझ में आया क्या?
हाँ सर।
अब आउटसाइड के लिए देख लो, बताओ आउटसाइड के लिए क्या होगा इलेक्ट्रिक फील्ड। आराम से कर सकते हो तुम लोग,
K Q by R square.
Formula तुम लोग को पता है, बस डिराइव करो। गॉसियन सरफेस बनाओ आर डिस्टेंस पे और इसके लिए फॉर्मूला लगाओ। आया क्या?
Cyclic integral of E dot ds is equals to Q by epsilon लगाएंगे, जिसमें कि हमें पता है। अब सारे स्टेप में एक एक करके नहीं लिखूंगा, कॉस थीटा वगैरह टर्म को स्किप कर दूंगा। वेक्टर्स तुम्हें पता है इलेक्ट्रिक फील्ड इस लोकेशन पे हर एक जगह पे सेम होंगे, यूनिफॉर्म भी होगा, तो डायरेक्टली इलेक्ट्रिक फील्ड बाहर निकल जाएगा और साइक्लिक इंटीग्रेशन ds हो जाएगा। क्यू इन इनसाइड चार्ज कितना हो जाएगा, क्यू, तो कैपिटल क्यू ना लिख करके मैं इसको स्मॉल क्यू ले लेता हूँ, फॉर्मूले हमेशा स्मॉल क्यू में गिवन होता है, चलो कोई नहीं कैपिटल ले लो, तो क्यू हो गया। और इलेक्ट्रिक फील्ड कितना आ जाएगा फिर, ये integration which is 4 pi r square, basic सा चीज़ है, Q divide by epsilon naught, तो इलेक्ट्रिक फील्ड आ जाएगा K Q by r square. बहुत ही सिंपल सा चीज़ है। तो हमें पता है कि जो फॉर्मूला है इनसाइड के लिए और आउटसाइड के लिए, इनसाइड में इलेक्ट्रिक फील्ड होता है 0 और outside electric field K Q by r square होता है। और इसका अगर हम लोग ग्राफ बनाएंगे तो ग्राफ कैसा होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड are radius तक तो होगा 0, उसके बाद फिर क्या होगा ऐसा, क्योंकि electric field is inversely proportional to r square. समझ में आया सबको?
यस।
आगे चलते हैं हम लोग और अब सॉलिड स्फीयर के कारण से देख लेते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड सॉलिड स्फीयर। और फिर से वही चीज होगा, एक सॉलिड स्फीयर के कारण से इनसाइड में इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है और एक आउटसाइड में। चलो तुम लोग निकाल के बताओ सबसे पहले इनसाइड, आउटसाइड तो काफी इजी है। ये एक सॉलिड स्फीयर है जिसमें पॉजिटिव चार्ज इसके पूरे वॉल्यूम में दिया गया है, पूरा प्लस क्यू चार्ज है। तो क्या करेंगे, आर डिस्टेंस पे जाएंगे और एक गॉसियन सरफेस बनाएंगे कि मुझे इसी लोकेशन पे इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है।
गॉसियन सरफेस जो है वो हमारा एरिया में है, वो भी क्लोज्ड है, हमेशा याद रखना। कभी भी इसको एक लाइन की तरह, सर्कल की तरह में ट्रीट कर लेना, गलत आ जाएगा आंसर। Gaussian surface. और इसके लिए हम लोग अब फॉर्मूला लगाते हैं साइक्लिक और ds is equals to Q in by epsilon, और ये इनसाइड। बोलो फटाफट तुम लोग बताते जाओ, मैं करते जाता हूँ। एंगल कितना हो जाएगा?
जीरो।
जीरो हो जाएगा, है ना। मैं ये पता है कि रेडियली आउटवर्ड होता है वेक्टर, और एरिया वेक्टर भी आउटवर्ड है, ये हो जाएगा 1। क्यू इन कितना हो जाएगा? इनसाइड चार्ज, उस गॉसियन सरफेस के इनसाइड कितना चार्ज है, तो charge density into
sigma हाँ वही मतलब charge density into.
4/3 pi r cube,
Yes.
और चार्ज डेंसिटी होगा कितना, sorry rho is equals to Q divide by 4/3 pi r cube, और ये एप्सिलॉन। क्या इलेक्ट्रिक फील्ड को हम लोग साइक्लिक इंटीग्रेशन से बाहर निकाल सकते हैं? बिल्कुल हाँ।
हाँ।
और साइक्लिक इंटीग्रल ऑफ ds का वैल्यू कितना आएगा? 4 pi r square, 4/3 pi r cube divide by epsilon. 4 pi cancel out, r square भी कैंसिल आउट हो जाएगा, ये कितना आ जाएगा? Rho r by 3 epsilon. और यही तो हमारा फॉर्मूला है। इसी को अगर तुम रो का वैल्यू पुट कर लोगे तो यही इलेक्ट्रिक फील्ड का जो फॉर्मूला है ऐसा चेंज हो जाएगा, K Q R divide by r cube is equals to rho r divide by epsilon. Outside के लिए कैसे डेरिवेशन होगा बताओ? आउटसाइड के लिए आउटसाइड के लिए काफी इजी है, कुछ करना ही नहीं है। पॉजिटिव चार्ज हर एक जगह पे है और टोटल पॉजिटिव चार्ज है कितना? Plus Q। मैं क्या करूंगा, आर डिस्टेंस पे जा करके एक गॉसियन सरफेस एज्यूम करूंगा, और इस गॉसियन सरफेस के इनसाइड कितना चार्ज है? Capital Q। क्या इलेक्ट्रिक फील्ड हर एक जगह पे कांस्टेंट है? एंगल कितना? जीरो, तो इलेक्ट्रिक फील्ड ई हो जाएगा और ds area कितना हो जाएगा? 4 pi r square. Electric field कितना आ गया? K Q by r square, जो कि पॉइंट चार्ज के कारण से होता है। अब इसका ग्राफ देख लेते हैं हम लोग। एक तो इनसाइड है और एक आउटसाइड है। इनसाइड के लिए क्या फॉर्मूला होता है? Electric field is equals to K Q R divide by r cube and electric field is equals to K Q by r, K Q by r square, ऐसा। तो इलेक्ट्रिक फील्ड इस जगह पे क्या होगा? डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू are, और इधर electric field is inversely proportional r square. तो ग्राफ कैसा होगा?
पहले लीनियरली बढ़ेगा और फिर
टिल कहाँ तक?
कैपिटल आर तक।
और तक।
कैपिटल आर तक लीनियरली इंक्रीज करेगा
हाँ, और फिर कर्व जैसे नीचे आ जाएगा।
और उसके बाद
हाँ।
ऐसा। तो ये चीज
सर इसमें नेट फ्लक्स तो जीरो होगा ना मगर
इसमें नेट फ्लक्स जीरो होगा।
इस केस में?
क्यों नेट फ्लक्स जीरो होगा? क्यू इन जीरो है क्या? नेट फ्लक्स जीरो होगा? हाँ, फिर ठीक है, ये कर लिया।
नहीं सर समझा।
और एक इनफाइनाइट शीट के कारण से करते हैं, उसके बाद सिलेंड्रिकल पोर्शन में आएंगे। Electric field due to infinite sheet. तो एक मेरे पास इनफाइनाइट शीट है जिसमें चार्ज डेंसिटी सिग्मा गिवन है।
कुछ ऐसा है, और इसमें चार्ज डेंसिटी गिवन है सिग्मा। तो बताओ अगर हम लोग इसके आर डिस्टेंस पे हैं तो उस जगह पे इलेक्ट्रिक फील्ड कितना होगा और कैसे निकालेंगे? इलेक्ट्रिक फील्ड का वैल्यू तुम्हें पता है सिग्मा बाई 2 एप्सिलॉन होता है, है ना, नॉन कंडक्टिंग। तो कितना होगा और नहीं कितना तो पता ही है, कैसे निकालेंगे Gauss law लगाकर, तो बताओ क्या करना पड़ेगा।
सर दो इन्फिनाइट प्लेन बना लेंगे।
दो इनफाइनाइट प्लेन, तो फ्लक्स भी इनफाइनाइट हो जाएगा,
हाँ, उससे पहले
है ना, फ्लक्स भी इनफाइनाइट हो जाएगा।
क्या सर?
तुमने एरिया इनफाइनाइट ले लिया ना,
हाँ।
फ्लक्स भी इनफाइनाइट हो गया।
हाँ सर, तो फिर उसका पर्टिकुलर एरिया मान लेंगे इन्फिनाइट शीट का।
अच्छा,
नहीं नहीं, एक सेकंड। हाँ सर, पर्टिकुलर एरिया मान लेंगे।
कैसा एरिया ले, कैसे करके एरिया ले, किस तरीके, वो भी क्लोज्ड होना चाहिए, वो भी क्लोज्ड होना चाहिए।
और उस एक स्क्वायर जैसा।
गॉसियन सरफेस तो क्लोज्ड होता है। बिल्कुल सही डायरेक्शन में जा रहे थे, थोड़ा थोड़ा दिमाग लगाओगे तो आना स्टार्ट हो जाएगा। तो इसमें गॉसियन सरफेस जो हम लोग लेंगे वो हम लोग या तो क्यूबिकल भी ले सकते हैं, सिलेंड्रिकल भी ले सकते हैं, कैसा भी ले सकते हैं। Let's say कि मैंने गॉसियन सरफेस ऐसा एज्यूम किया, सिलेंड्रिकल।
ठीक है, ऐसा गॉसियन सरफेस है जो इसको आर पार कर रहा है, ठीक है, इसके पार जा रहा है, ये मतलब कि क्या बोलते हैं उसको, इंटरसेक्ट करते हुए अंदर जा रहा है, पेनिट्रेट करते हुए बाहर निकल रहा है। और इसमें एक ही सरफेस है, ठीक है, दूसरे सरफेस पे चार्ज नहीं है, सिर्फ एक ही सरफेस पे चार्ज है। जैसे कि अगर मैं दिखाऊं इस तरीके से, इसको फ्रंट व्यू लेकर ऐसा थोड़ा सा थिकनेस होगा ऑफ कोर्स, क्योंकि सरफेस दो है, लेकिन जो चार्ज है वो एक पे ही है, इधर वाले पे, लेट से जो नॉन कंडक्टिंग है इसलिए। और जो हमने गॉसियन सरफेस एज्यूम किया वो ऐसा सिलेंड्रिकल पोर्शन एज्यूम किया। और या फिर हम लोग चाहे तो सिलेंड्रिकल ना लेकर के एक स्क्वायर या क्यूब टाइप का भी ले सकते हैं, ऐसा, तो भी आंसर सेम ही आएगा, कोई डिफरेंट नहीं है, कोई डिफरेंस नहीं है, ठीक है। और ये इनफाइनाइट है, इनफाइनाइट है। तो हमें पता है कि जो Electric field lines होंगे वो कैसे होंगे, बिल्कुल बाहर के डायरेक्शन में ऐसे करके निकलेंगे, इस तरीके से बाहर निकलेंगे। और इसका जो एरिया है, लेट से छोटा सा एरिया है ए, तो इधर का भी छोटा सा एरिया होगा ए। तो तीन पोर्शन है तुम्हारे पास, एक पोर्शन ये है, दूसरा पोर्शन कर्व वाला है और तीसरा पोर्शन ये वाला है। तो क्या मैं अब इस पे अगर फॉर्मूला लगाऊंगा तो बोलूंगा cyclic integral of E dot dA is equals to Q in by epsilon naught. तो मुझे बताओ क्या Electric field lines जो है दो सरफेसेस पे, 1 और 3 पे परपेंडिकुलर, सरफेस के परपेंडिकुलर मतलब एरिया वेक्टर के पैरेलल। इसको मैं कुछ इस तरीके से तोड़ दिया, flux 1 plus flux 2 plus flux 3, phi 1 plus phi 2 plus phi 3 is equals to Q in by epsilon naught. और क्यू इन कितना होगा, कोई बता सकता है? सिग्मा चार्ज डेंसिटी है तो
Sigma into pi r square.
Sigma pi r square.
Sigma into pi r square, या फिर एरिया ले लो ना, मैंने तो एरिया ही लिया, ए लिया, सिग्मा इंटू ए।
तो ये हो गया हमारा क्यू इन। और phi 1 phi 2 phi 3 में बताओ कौन सा जीरो है? अगर अब तक तुम्हें समझ में आया होगा तो तुम आराम से बता दो।
5 2।
phi 2 0 है ना, क्यों जीरो होने वाला है? क्योंकि Electric field lines इस डायरेक्शन में है और उसके हर एक एलिमेंट का एरिया वेक्टर जो है वो परपेंडिकुलर है 90 डिग्री। तो phi 1 का वैल्यू कितना होगा? EA plus phi 3 का वैल्यू कितना होगा बोलो? EA।
E
plus होगा या माइनस होगा? दोनों में प्लस होगा, है ना। ये वाला जीरो है इधर, तो ये हो जाएगा sigma A divide by epsilon naught. अब कुछ नहीं करना है, इसको सॉल्व करना। ये हो जाएगा E is equals to A से A cancel out कर लो, sigma divided by 2 epsilon. तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला। अच्छा, अगर कंडक्टिंग होता तो और दोनों सरफेस पे चार्ज होता, कंडक्टिंग होता तो दोनों सरफेस पे चार्ज होता। मैं डेरिवेशन यहीं पे बता दे रहा हूँ, कंडक्टर में बताने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पे जो क्यू इन तुमने लिखा है, इस केस के लिए क्यू इन कितना हो जाता? एक इधर भी काउंट होगा और एक इस तरफ भी काउंट होगा, कितना हो जाएगा बताओ?
2 sigma A.
2 sigma ए। और अगर 2 सिग्मा ए इस जगह पे पुट करते तो हमारे पास इलेक्ट्रिक फील्ड कितना निकल के आता? कितना निकल के आता?
Sigma by epsilon naught.
Sigma by epsilon naught. तो इस लोकेशन पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड होता है सिग्मा बाय एप्सिलॉन नॉट होता, अगर तुम्हारे पास दोनों सरफेस पे चार्ज है तो। और सिग्मा इसका भी चार्ज डेंसिटी है और सिग्मा इसका भी चार्ज डेंसिटी है, तभी सिग्मा बाय एप्सिलॉन not लिखा गया है। सिग्मा 1 और सिग्मा 2 होगा तो उस केस में ये नहीं होगा, बराबर है। इस चीज को गलत मत करना। ठीक है, ये बता दिया। हाँ, ये जो चीज है डिस्टेंस काफी हम लोगों ने कम रखा है। मैं ये भी बताना था कि इनफाइनाइट शीट होने का मतलब यही हो गया कि जो डिस्टेंस है वो काफी कम है, नहीं तो फिर ये Gauss law में मैं इलेक्ट्रिक फील्ड को बाहर नहीं निकाल पाऊंगा और फिर मेरे से आंसर नहीं आएगा।
अब आगे चलते हैं, हम लोग सिलेंड्रिकल पोर्शन के लिए देखते हैं। एक लाइन चार्ज के लिए देख लिया था, electric field due to line charge के लिए क्या किया था, ये लाइन चार्ज था, इस पे पॉजिटिव चार्जेस थे और हम लोगों ने गॉसियन सरफेस एज्यूम किया था और फिर आर डिस्टेंस पे हम लोगों ने इलेक्ट्रिक फील्ड का इस पे फॉर्मूला लगाया, cyclic integral E dot dA is equals to Q in by epsilon naught, और इलेक्ट्रिक फील्ड इससे निकल करके आ गया था लैम्डा बाय are, और इसका ग्राफ हम लोगों ने देखा कि ऐसा होगा। Electric field is inversely proportional to r, so ऐसा। नेक्स्ट is let's say कि जो हमारे पास वायर है या फिर जो लाइन चार्ज है वो एक सिलेंड्रिकल है, ऐसा है। डिश एंटीना का वायर देखा है कभी? डिश एंटीना का वायर अगर तुमने देखा होगा तो जो वायर्स होते हैं उसके सिलेंड्रिकल पोर्शन पे स्प्रेड होता है, इस तरीके से होता है, ऐसे ऐसे कर्व करके वायर जाता है ऊपर के डायरेक्शन में, है ना। तो मान लो कि लाइन चार्ज भी इसके सिलेंडर के सरफेस पे फैला हुआ है, वॉल्यूम में नहीं है, हॉलो सिलेंडर है ये, ठीक है क्या। और ये infinite hollow cylinder, electric field due to infinite hollow cylinder, charged hollow cylinder है, इनफाइनाइट चार्ज्ड हॉलो सिलेंडर, ठीक है। तो दो लोकेशंस पे हमें इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है, एक पहला इनसाइड और दूसरा आउटसाइड। बताओ इनसाइड में इलेक्ट्रिक फील्ड कितना होगा? अरे बोलो, इजी है, खास नहीं है इसमें। इनसाइड में निकालने के लिए क्या करेंगे, आर डिस्टेंस पे गॉसियन सरफेस एज्यूम करेंगे, और गॉसियन सरफेस हमारा कैसा होगा, सिलेंडर का। तो इसमें क्यू इन कितना हो गया, जीरो, बराबर। Cyclic integral of E dot ds फिर से जीरो हो गया, इलेक्ट्रिक फील्ड कितना आ गया, जीरो। आउटसाइड के लिए देख लेते हैं, मतलब सिंपल है ना, चार्ज ही नहीं है अंदर और सिमेट्रिकल था हर एक चीज, तो इसीलिए इलेक्ट्रिक फील्ड भी जीरो।
इसको किस तरीके से एक्सप्लेन करते हैं कि अगर इलेक्ट्रिक फील्ड होता तो भी एक सिमेट्री होने के कारण से बाहर के डायरेक्शन में ऐसे होता, तो यहाँ पे एरिया वेक्टर के इसी डायरेक्शन में, तो कॉस वाले को हम लोग वन बोल सकते हैं, कॉस वाला जीरो नहीं हो सकता, तो एक ही टर्म बचा that is electric field, वो जीरो। आउटसाइड, आउटसाइड और भी आसान, एक्सिस से आर डिस्टेंस पे चले गए और एक गॉसियन सरफेस एज्यूम कर लिया ऐसा एल लेंथ का। तो इसके लिए मैंने लगा दिया dot ds is equals to q in by epsilon naught, और फिर फ्लक्स किसके कारण से होगा, फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड के कारण से। तो दो के कारण से जीरो हो जा रहा है, आया ना? कौन कौन सा है जिसके कारण से जीरो हो रहा है फ्लक्स, बोलो?
फर्स्ट और थर्ड।
फर्स्ट एंड थर्ड के कारण से जीरो है, और सेकंड के कारण से कितना होगा, अभी ऊपर हम लोगों ने देखा था। इलेक्ट्रिक फील्ड और एरिया का मल्टीप्लिकेशन, इलेक्ट्रिक फील्ड ई होगा और एरिया कितना हो जाएगा, surface area this much, और क्यू इन कितना हो रहा है, अच्छा चार्ज डेंसिटी जो है इसमें सिग्मा है, plus sigma charge density given है, तो इसमें कितना चार्ज आ जाएगा, सिग्मा इंटू एल है कि नहीं,
2 pi R L.
Yes sir.
अच्छा सिग्मा इंटू एल समझ में आया या नहीं आया?
हाँ।
आया सर।
लैम्डा सिग्मा रो में रिलेशन होता है, हम लैम्डा को सिग्मा में कन्वर्ट कर सकते हो, सिग्मा को रो में कन्वर्ट कर सकते हो, वो इसी तरीके से होता है। जैसे कि लैम्डा अगर मुझे लिखना है तो सिग्मा इंटू डी एक्स लिखते हैं, और अगर सिग्मा लिखना है तो रो इंटू आर डी एक्स लिख सकते हैं।
सॉरी dA आ जाएगा। वो सिचुएशन के हिसाब से मैं तुम्हें सब बता दूंगा। अभी के लिए तो बस समझ लो ये होता है। So electric field will be equals to L L cancel out हो जाएगा, it will be equals to sigma. इसका एरिया लेना पड़ेगा। देखो अगर चार्ज डेंसिटी सिग्मा दिया है, ये रेडियस are है ना, तो सिग्मा एल, ये सिर्फ लैम्डा निकला हमारा, क्यू इन चाहिए था तुम्हें, पाई आर लेना पड़ेगा। समझ में आया क्यों लिया 2 पाई are? Sigma क्या होता है? चार्ज पर यूनिट एरिया। जो चार्ज होगा सिग्मा इंटू एरिया होना चाहिए। एरिया कितना होगा? ये वाला एरिया, इसी के ऊपर तो चार्ज है, it will be pi r into ऐसा, ये हो जाएगा sigma into pi r divided by epsilon naught.
Sir 2 pi r cancel हो जाएगा ना?
ठीक है, ऊपर का आर और नीचे का स्मॉल are, इन दोनों में डिफरेंस है, कैपिटल आर और स्मॉल are का।
हाँ हाँ।
So electric field will be equals to sigma into r divided by epsilon naught r। अब इसको मैं थोड़ा एक अच्छा फॉर्म में लेकर के आता हूँ जिससे कि हमें याद रहेगा, है ना। तो उस फॉर्म में लाने के लिए मैं इस इनफाइनाइट सिलेंड्रिकल पोर्शन को एक लाइन चार्ज में कन्वर्ट कर रहा हूँ, एक लाइन चार्ज में। ये चार्जेस जो है इसके सरफेस पे कन्वर्टेड बिखरा हुआ, तो इसका सिग्मा है और इसका लैम्डा है। तो सिग्मा और लैम्डा में क्या रिलेशन होगा? तो सिग्मा कैसे लिखते हैं? अगर हम लोग एल लेंथ के लिए, let's say this length is L और इसका रेडियस are है, तो sigma will be equals to इस पूरे रीजन के लिए जो चार्ज आया क्यू आया, Q divided by pi r into L, ये होगा। और इसमें भी उतना ही चार्ज आना चाहिए, ये हो जाएगा लैम्डा इंटू लेंथ उतना ही है एल, बराबर, ये चीज। तो चार्ज तो दोनों का सेम है, ये क्यू ये अलग है, इक्वल नहीं है, मैंने इक्वल नहीं किया वहां पर, ऐसा सेम। तो दोनों का क्यू को वैल्यू को इक्वल कर दो, और दोनों की क्यू वैल्यू इक्वल करने पे तुम्हें आंसर क्या मिलेगा, sigma into pi r L is equals to lambda L. ये दोनों का चार्ज इक्वल है। क्या कैंसिल आउट हो जा रहा है, एल से एल कैंसिल आउट हो गया, so sigma into pi r is equals to lambda, ये होगा। बोलो क्लियर है क्या ये चीज?
हाँ सर।
तो E is equals to sigma, एक आर ऊपर पहले से है तो 2 पाई ऊपर नीचे मल्टीप्लाई एंड डिवाइड कर दिया ऐसा, और ये sigma into 2 pi r क्या लिखेंगे हम लोग, लैम्डा। और ये क्या चीज है, 2k lambda by are, जो एक सिंपल सा line charge के कारण से लगता है, बराबर है क्या? तो अगर हॉलो सिलेंडर है हमारे पास और हॉलो सिलेंडर पे चार्ज डेंसिटी सिग्मा है, तो इनसाइड में इलेक्ट्रिक फील्ड कितना होगा, जीरो, और आउटसाइड कितना होगा, E is equals to 2k lambda by r, जिसमें कि लैम्डा और सिग्मा में ये रिलेशन है, ठीक है। ऊपर जो लेंथ लिखा था sigma L is equals to lambda, ये L मतलब कि ये भी क्या है, लेंथ ही तो है, लेकिन 2 पाई आर उस तरीके से लेंथ है, ऐसा लेंथ है। कोई भी यूनिट का मल्टीप्लिकेशन मैंने बताया, ये किस में आता है तुम्हारा, कूलम पर मीटर में, ये किस में आता है, कूलम पर मीटर स्क्वायर। तो एक मीटर के साथ मल्टीप्लाई हुआ तो दोनों का यूनिट सेम हुआ। तो इसका ग्राफ देखते हैं, ग्राफ कैसा होगा। जब हम लोग आर डिस्टेंस तक पहुंचे थे तब तक इलेक्ट्रिक फील्ड क्या था, जीरो, और उसके बाद फिर घटना स्टार्ट किया, electric field is inversely proportional to r।
चलो ठीक है, अब आगे देखते हैं और जो लास्ट वाला है वो सॉलिड सिलेंडर के कारण से देखते हैं। So electric field due to solid cylinder, इस बार तुम लोग करके बताओ ये सॉलिड सिलेंडर पे जो चार्ज डेंसिटी है वो रो है। तो पहले इनसाइड का निकाल के बताओ, फिर आउटसाइड का। चार्जेस इस बार सरफेस पे तो होंगे ही होंगे, साथ ही साथ इनसाइड में भी होंगे। और ये पूरा का पूरा इनफाइनाइट सिलेंडर, फाइनाइट अभी तक हमें नहीं करना है, सभी इनफाइनाइट लाइन साइड। बोलो कितना आ रहा है, पहले निकालो तुम लोग, डिस्कस करते हैं। चलो इसको करते हैं। तो चार्ज डेंसिटी जो मैंने इसमें बताया that was rho not sigma. तो रो के टर्म्स में आंसर निकाल सकते
Sorry sir, rho r by 3 epsilon.
हाँ। तो मैं पहले गॉसियन सरफेस अज्यूम करूँगा, रेड कलर ले लेता हूँ, आर डिस्टेंस पे गॉसियन सरफेस लिया और इसके लिए हम लोगों ने लगा दिया cyclic integral of E dot ds is equals to Q by epsilon. और फिर से वही तीन सरफेसेस हैं टोटल, 1 2 3। फर्स्ट के कारण से 0, सेकंड के कारण से होगा, थर्ड के कारण से 0। और इन कितना हो जाएगा चार्ज, एल लेंथ हमने अज्यूम किया, जो चार्ज इनसाइड होगा that will be density into volume, volume हो जाएगा by r square into length.
divided by epsilon naught. Phi 1 0, phi 2 कितना आ जाएगा, electric field multiplied by the surface area 2 pi r into L plus 0 is equals to rho into pi r square into L divided by epsilon naught. तो पाई पाई कैंसिल आउट हो जाएगा और एक L से L भी कैंसिल आउट हो जाएगा। इलेक्ट्रिक फील्ड निकल के आ जाएगा rho r divided by 2 epsilon, ठीक है क्या, rho r divide by 2 epsilon. Outside के लिए बताओ, हमें पता है कि आउटसाइड के लिए जो फॉर्मूला है वही रहेगा जो लाइन चार्ज के कारण से होता है, कि बाहर जब निकलेंगे तो आउटसाइड से देखेंगे तो ये एक लाइन चार्ज की तरह ही दिखेगा मुझे, उसी की तरह मैं इसको ट्रीट करूंगा। और अगर तुम फॉर्मूला भी लगाओगे तो भी तुम्हारा आंसर वही आएगा, Q in by epsilon naught. तो फॉर्मूला क्या होता है electric field due to line charge, K lambda by r। तो यहाँ पे तो लैम्डा आ रहा है, कैसे हम लोग सिग्मा और लैम्डा में रिलेशन निकालेंगे, उसके लिए क्या करेंगे, ये एक छोटा सा पोर्शन ले लिया मैंने और एक छोटा सा लाइन चार्ज का कन्वर्जन करने के लिए एज्यूम कर लिया। तो लेट से इसमें चार्ज क्यू है तो इसमें भी चार्ज कितना होगा क्यू, और इसकी डेंसिटी रो है और इसका रेडियस are है, लेंथ है, तो चार्ज हो कितना आ जाएगा, density into volume pi r square into L is equals to lambda into L, L L cancel out हो जाएगा, so lambda will be equals to rho into pi r square. तो ये तुम्हारा लैम्डा और रो में रिलेशन निकल गया, ठीक है ना। इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला हम लोग 2 के लैम्डा बाय are लिख सकते हैं, जिसमें कि लैम्डा कितना है rho into pi r square. बहुत ही बेसिक सा चीज है। तो स्टार्टिंग में इलेक्ट्रिक फील्ड किस तरीके से वेरी कर रहा था, rho r divide by 2 epsilon naught से, rho r divided by 2 epsilon naught. तो इनसाइड में इलेक्ट्रिक फील्ड था rho r divide by 2 epsilon naught, और आउटसाइड में कितना आ गया, electric field is equals to 2 K lambda by r।
इसका ग्राफ कैसा बनेगा? इलेक्ट्रिक फील्ड विथ are, जब तक हम लोग उसके रेडियस सरकमफ्रेंस तक ना पहुंच जाते हैं तब तक वो लीनियरली इंक्रीज करेगा, और जब सरकमफ्रेंस से आगे जाएंगे तो फिर वो डिक्रीज करेगा। So electric field is inversely proportional to r, और यहाँ पे electric field is directly proportional. ठीक है क्या?
हाँ सर।
ठीक है, तो जितने भी अभी हम लोग इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल सकते थे सिमेट्रिकल पोर्शन से, वो हम लोगों ने निकाल लिया है। और चाहे तो इसमें थोड़े अलग अलग तरह के क्वेश्चंस कर सकते हैं, जैसे कैविटी प्रॉब्लम बोलते हैं हम लोग इसको। क्वेश्चन ऐसा दिया है, इसको एग्जांपल से हम लोग समझेंगे कि एक सिलेंडर है ऐसा सॉलिड था, जिसमें कि हॉलो पार्ट कर दिया गया, हॉलो पार्ट क्रिएट कर दिया गया, और सेंटर पे एक और सॉलिड सिलेंडर रख दिया गया, और ये इनफाइनाइट है इस तरीके से। तो मैं इलेक्ट्रिक फील्ड बताना है location A, location B and location C पे, और इन सभी के रेडियस वगैरह गिवन है। ये है R, ये है 2R और ये है 3R। Gauss law apply करते जाओ, आंसर्स निकालते जाओ। तो find electric field at locations A, B and C। जो A B C locations है उन सभी का डिस्टेंस A है, B है और C है। सॉल्व करो, इजी है ये। देखो उसको सॉल्व करते हैं, पहले A point पे निकाल लेते हैं। A point पे निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, अच्छा इसका पहले टॉप व्यू देखते हैं हम लोग। टॉप व्यू कैसा होगा, ऐसा।
ये ऐसा, इसमें चार्जेस हैं, सिलेंड्रिकल पोर्शन है, इनफाइनाइट है, कैविटी है लेकिन इसके अंदर, और दोनों की चार्ज डेंसिटी जो गिवन है वो था रो। तो अगर मुझे ए लोकेशन पे निकालना है इलेक्ट्रिक फील्ड तो मैंने एक गॉसियन सरफेस अज्यूम कर लिया, और क्योंकि सिमेट्रिकल है, हर एक चीज़ सिमेट्री में है, तो अब इस पे मैं अप्लाई कर लूँगा cyclic integral of E dot ds is equals to Q in by epsilon naught. हमें पता है सारी चीज़ें, डायरेक्ट इसको स्किप करके हम लोग लिखते हैं। तो ये हो जाएगा 2 पाई आर, कितने डिस्टेंस पे, ए डिस्टेंस पे, तो 2 पाई ए लिख लूँगा, 2 pi a into L is equals to Q in कितना हो जाएगा, सिर्फ इतना सा ही चार्ज इन हो रहा है, that will be rho into pi r square divided by epsilon naught और इंटू एल, तो एल से एल कैंसिल आउट हो जाएगा। So electric field will be equals to pi से pi cancel out equals to rho r square divided by कितना आ रहा है 2 एप्सिलॉन not L, ये आंसर आ जाएगा। सेम वे में अगर मुझे बी पे निकालना है तो बी लोकेशन पे मैं क्या करूँगा, एक गॉसियन सरफेस अज्यूम करूँगा ऐसा, और इसके लिए मैं cyclic integral of E dot ds लगाऊंगा is equals to Q in by epsilon naught. Q in कितना हो जाएगा, बाकी सारी चीजें सेम रहने वाला है, पाई इस बार बी हो जाएगा इंटू एल, और क्यू इन कितना हो जाएगा, एक ये वाला चार्ज तो था ही था rho into pi r square, अब एक और चार्ज आएगा, कौन सा, इतना सा चार्ज, इतना सा चार्ज कितना होगा, एरिया इंटू लेंथ, लेंथ तो एल है, एरिया कितना हो जाएगा पाई इंटू are का whole square minus of pi, sorry B पहले आएगा, pi B square minus of pi into 2r का स्क्वायर। समझ में आया ना? इस एरिया को निकालने के लिए क्या करना पड़ता है, इतने से एरिया को माइनस कर लो इस बड़े वाले एरिया में से, डिवाइडेड बाय एप्सिलॉन। अब इसको सॉल्व कर लेंगे, आंसर आ जाएगा, इससे ज़्यादा कुछ है नहीं। और अगर मैं फाइनली इस पॉइंट पे निकालना चाहता हूँ तो क्यू इन बस हमें निकालना है, बाकी सारी चीज़ें एग्जैक्टली सेम होगा। बी पॉइंट के लिए, ये सी पॉइंट के लिए E into 2 pi C into L is equals to rho into pi r square plus, और कितने चार्जेस आ जाएंगे, rho into by 3r का whole square, that is 9r square minus of 2r का होल स्क्वायर हो गया 4 pi r square into L divided by epsilon. क्या है बोलो, इसमें किसी को कोई दिक्कत हुआ, प्रॉब्लम समझ में आया सबको, है ना?
हाँ सर।
तो एक और कैविटी प्रॉब्लम देता हूँ, वैसे और भी है। एक कैविटी प्रॉब्लम ऐसा है, मान लो फिर से एक सॉलिड सिलेंडर है, लेकिन उस सॉलिड सिलेंडर में मैंने जो कैविटी क्रिएट किया है ये इनफाइनाइट है, ठीक है, इनफाइनाइट सॉलिड सिलेंडर, और जो कैविटी मैंने क्रिएट किया वो इस जगह पे क्रिएट किया है, ये है कैविटी, और बाकी सभी जगह पे चार्जेस परसेंट है, बस उस जगह पे कैविटी है। और चार्ज डेंसिटी जो है वो क्या मान लें हम लोग, रो एज पता है। तो तुम्हें निकालना है इलेक्ट्रिक किस लोकेशन पे, मैं रेडियस दे देता हूँ, let's say this radius is, ये है r, इसका रेडियस है r, और ये भी r है, और ये भी r है। पॉइंट ए पे निकालना है इलेक्ट्रिक फील्ड नेट कितना होगा, और पॉइंट बी पे निकालना है। ठीक है सर, पॉइंट ए पे निकालो, बोलो क्या बोल रहे हो,
सर उसका रेडियस कितना है बड़े वाले का? बड़े वाले का रेडियस कितना है?
बड़े वाले का रेडियस निकाल लो ना, मैंने छोटे वाले का दे दिया, डिस्टेंसेस दे दिए।
हाँ हाँ।
इस ए लोकेशन पे इलेक्ट्रिक फील्ड का स्ट्रेंथ कितना होगा ये निकालो। चलो देखो इसको करते हैं सॉल्व। तो इसका सबसे पहले मैं टॉप व्यू, हाँ टॉप व्यू बना लेता हूँ।
सर एक सेकंड।
आया क्या आंसर?
हाँ सर, एक second.
कितना आ रहा?
3 sigma by 5 epsilon naught.
3 sigma by 5 epsilon naught.
हम्म।
क्या ये डायमेंशनली करेक्ट है? बोलो। 2 के लैम्डा बाय कितना होता है? 2 के लैम्डा बाय are होता है, 2 के लैम्डा बाय are होता है। अब इसके डायमेंशन और इसके डायमेंशन को कंपेयर करो, के का वैल्यू 1/4 पाई एप्सिलॉन not कर दो, कांस्टेंट तो हटाए दो, तो lambda upon epsilon naught R ऐसा होना चाहिए। क्या लैम्डा बाय are का डायमेंशन और सिग्मा का डायमेंशन सेम होगा?
हेलो।
ऊपर हम लोगों ने कितना लिखा था, सही है डायमेंशन, डायमेंशन में तो सही है,
हाँ।
हाँ डायमेंशन में सही।
हाँ ना।
ये rho R divide by 2 epsilon naught था, सिग्मा में भी आया था हम लोगों ने, sigma R divide by epsilon naught, dimensionally correct है। अब इसका चेक भी कर लेते हैं कि ये सही है गलत। तो मैं इसको क्या अज्यूम कर रहा हूँ कि ये एक पूरा का पूरा वायर है सॉलिड का, इसमें कुछ चार्ज डेंसिटी गिवन है, और जहाँ पे कैविटी क्रिएट करना है मैंने उसको एक नेगेटिव चार्ज डेंसिटी का वायर एज्यूम कर लिया। इसमें कितना चार्ज डेंसिटी है? माइनस रो, इसमें कितना है? प्लस रो, प्लस सिग्मा होगा, प्लस रो होगा दोनों में, एक में प्लस रो और एक में माइनस रो। तो अल्टीमेटली कैविटी क्रिएट हो जाएगा इस लोकेशन पे, क्योंकि पॉजिटिव यहाँ पे होगा ही प्लस रो और नेगेटिव तुमने एज्यूम किया, तो दोनों मिला करके न्यूट्रल बन जाएगा।
तो इसके कारण से, बड़े वाले के कारण से जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा इस लोकेशन पे, भूल जाओ कि यहाँ पे कुछ कैविटी भी है, बिल्कुल नहीं है कैविटी। तो इसके कारण से इलेक्ट्रिक फील्ड किधर होता है, रेडियली आउटवर्ड, लाइन चार्ज की तरह इसको एज्यूम कर सकते हैं। इलेक्ट्रिक फील्ड कितना हो जाएगा लाइन चार्ज के कारण से, 2k lambda by r, और ये डिस्टेंस कितना है, आर मान लेता हूँ, बाद में पुट कर लेंगे। और दूसरा जो है, अब क्योंकि यहाँ पे नेगेटिव वाला है, कैविटी क्रिएट करना है तो नेगेटिव का है, और इसके कारण से इलेक्ट्रिक फील्ड इस लोकेशन पे कितना होगा, इनवर्ड होगा, that will be E2। और E2 का वैल्यू कितना होगा, क्योंकि ये चार्ज आउटसाइड, मतलब कि जो फॉर्मूला वो आउटसाइड के लिए लगाना, दोनों सिलेंडर के लिए आउटसाइड है, तो ये एक लाइन चार्ज की तरह ट्रीट करेगा, मैं ये पहले ही बताया। तो कितना हो जाएगा, 2k lambda by r। Direction मैंने अपोजिट कर दिया तो लैम्डा को मैं माइनस साइन के साथ पुट नहीं करूंगा। तो यहाँ पे अब आर जो डिस्टेंस है वो अलग अलग है, इसमें आर कितना है, k lambda by are कितना है, बोलो ये डिस्टेंस है इसके लिए r, which will be 1 2 3 4 5, 5 R है ना, और इसके लिए कितना है 2k lambda by r dash, r dash कितना हो जाएगा 1 2 3, 3 आर। तो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड कितना हो जाएगा, net electric field will be equals to E1 minus of E2, which will be k lambda by r 1 by 5 minus 1 by 3, 5 minus 1। समझ में आया क्या?
Yes.
ठीक है। यहाँ पे जो हम लोग अब पुट करेंगे वैल्यूज को, वो के फॉर्म में पुट करेंगे, वो कितना आएगा, तो यहाँ पे लैम्डा जो है rho into pi r square लिखाएगा, तो दोनों का लैम्डा अलग होगा, सेम कर दिया इसको, तो ये लैम्डा 1 एंड लैम्डा 2 होगा, lambda 1 and lambda 2 same नहीं होगा दोनों का लैम्डा।
क्योंकि ऊपर अभी हम लोगों ने देखा जिसमें कि लैम्डा और रो में क्या रिलेशन था, lambda is equals to rho into pi r square था, है ना। ऊपर देखा ना अभी, ये रहा lambda is equals to rho into pi r square. तो रेडियस दोनों का अलग अलग है, उसके हिसाब से lambda 1 and lambda 2 will be different. तो E1 का वैल्यू हो जाएगा तुम्हारा के लैम्डा, मान ले लो 2 के lambda 1 divided by 5r minus lambda 2 divided by 3r, ऐसा होगा। So lambda 1 will be equals to rho का कॉमन ले लेता हूँ मैं, पाई को भी कॉमन ले सकते हैं, पाई are square. Radius कितना है इसका, 1 2 3 4, 4r minus of इसका रेडियस कितना है r divided by, तो इधर से मेरे पास नेट इलेक्ट्रिक फील्ड निकल आ जाएगा। समझ में आया सबको? बोलो।
हाँ।
ठीक है, नेक्स्ट क्लास में एक क्वेश्चन करके लेके आना, काफी बढ़िया क्वेश्चन है कैविटी का, ओलंपियाड में पूछा गया था। क्वेश्चन ऐसा है कि ये एक सॉलिड स्फीयर है, सॉलिड स्फीयर, और इसका रेडियस जो है वो दे रखा है कुछ 2r 3r 4r ऐसे कुछ दे रखा है, लेकिन इस जगह पे एक कैविटी क्रिएट किया गया है, ये है कैविटी, और कैविटी का जो सेंटर है ये है P मान लेता हूँ इसका सेंटर, और इसके सेंटर को Q मान लेता हूँ। तो कौन सा पॉइंट, A point पे कैविटी के इनसाइड एक पॉइंट A है, उस पॉइंट पे क्या निकालना है, इलेक्ट्रिक, और चार्ज डेंसिटी जो है वो क्वेश्चन है find the electric field, vector form में निकालना है, direction and magnitude at point A।
यहाँ पे तुम PA अगर डिस्टेंस यूज करना हो तो PQ वगैरह यूज कर सकते हो, PQ AQ ऐसे करके डिस्टेंस वगैरह यूज कर सकते हो। रेडियस वगैरह लेने की जरूरत नहीं है, रेडियस की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसको सॉल्व करके लेके आना। ओलंपियाड में इससे भी ज़्यादा टफ क्वेश्चन पूछा था, उसमें पूछा था कि एक इलेक्ट्रॉन को रिलीज किया गया है इसके कैविटी के वन साइड से, वो दूसरे कैविटी को टच करेगा तो कितना टाइम लगेगा उसको पहुंचने में, तो ऐसा अलग से पूछा गया था। तो मेनली अगर मैं इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल लेता हूँ तो उससे हमें क्वेश्चन को सॉल्व करने में आसानी हो जाती है। तो इसको नेक्स्ट क्लास में करके लेके आना, नेक्स्ट क्लास में हम लोग इसको डिस्कस करेंगे।